हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 1000 स्क्वायर फीट house construction में टोटल कितने ईंटें लग जाएंगी, यानी कि ब्रिक रिक्वायरमेंट देखेंगे। अगर आपका टोटल प्लॉट का जो एरिया है अगर वो 1000 स्क्वायर फीट का है तो कितने ईंटें आ जाएंगी उसमें। तो दोस्तों, सबसे पहले तो मैं आपको ये प्लान दिखा देता हूँ। ये जो हमारा प्लान है ये 20 फीट बाई ये 20 फीट ये 20 फीट बाई 50 फीट का है और इसमें दो तरह की वॉल्स हैं। एक जो हमारा आउटर वॉल है ये ये नाइन इंचेस का है और जो हमारा ये इनर वॉल है यानी कि पार्टीशन वॉल है ये साढ़े चार इंच का है। तो अब हम इनका अलग अलग कैलकुलेशन करेंगे क्यूबिक फिट में और फिर देखेंगे कि हमारी टोटल कितने ईंटें लग जाएंगी एक हज़ार स्क्वायर फीट में। तो सबसे पहले दोस्तों हम नाइन इंचेस वॉल का देखेंगे, फिर साढ़े चार इंचेस वॉल का देखेंगे, फिर हमारे जो टोटल ब्रिक है वो देख लेंगे और कितने रुपए लग जाएंगे ब्रिक में वो देख लेंगे। तो दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें। दोस्तों, वीडियो को एंड तक देखें, वीडियो को बीच में बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम नाइन इंचेस वॉल का देख लेंगे। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये हमारा आउटर वॉल जितना भी है ये सारे नाइन इंचेस के हैं। तो पहले हम इनको क्यूबिक फिट में कर लेंगे और उसके बाद जो हमारे डोर हैं उन डोर के एरिया को माइनस करेंगे और विंडो के एरिया को माइनस कर देंगे। तो इतना सब करने के बाद हमारा जो नाइन इंचेस वॉल का टोटल एरिया आया था वो 1260 क्यूबिक फिट आया है। अब क्या करेंगे कि हम एक क्यूबिक फिट में हमारा 12.25 ईंटें लग जाती हैं। हमारा टोटल एरिया आ गया 1260 क्यूबिक फीट। अब हमको ये देखना है कि हमारी ईंटें कितनी लगी, तो उसके लिए हम 12.25 से मल्टीप्लाई करेंगे। 12.25 से मल्टीप्लाई इसलिए करते हैं क्योंकि एक क्यूबिक फीट में 12.25 ईंटें लगती हैं। तो आइए मल्टीप्लाई करके देखते हैं। 1260 इंटू ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव करेंगे तो पंद्रह हज़ार चार सौ पैंतीस ईंटें हमारी नाइन इंचेस वॉल में लग गई, पंद्रह हज़ार चार सौ पैंतीस ईंटें। अब हम साढ़े चार इंचेस का देखेंगे तो जितने भी हमारे इनर वॉल हैं, किचन का इनर वॉल रहा, पार्टीशन वॉल या बेडरूम का है या टॉयलेट का है, जितने भी हमारे इनर वॉल हैं उन सबका क्यूबिक फिट में एरिया निकालने के बाद वो टोटल एरिया आया है 320 अब क्या करेंगे, इसको एक क्यूबिक फीट में जितनी ईंटें आती हैं यानी कि 12.25 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो उसका टोटल आ जाएगा, मल्टीप्लाई करके देखेंगे 320 ट्वेंटी इंटू twelve point two five, तीन हज़ार नौ सौ बीस ईंटें लग जाएंगी, तीन हज़ार नौ सौ बीस ईंटें। अब देख लें कि हमारा टोटल ब्रिक कितना लगा, तो पंद्रह हज़ार चार सौ पैंतीस प्लस तीन हज़ार नौ सौ बीस जोड़ देंगे, टोटल हमारी ईंटें लग गई दोस्तों उन्नीस हज़ार तीन सौ पचपन। अब क्या करेंगे, टोटल कॉस्ट देखेंगे। तो टोटल कॉस्ट के लिए हम क्या करेंगे, उन्नीस हज़ार तीन सौ पचपन में जो हमारा एक ईंटे का प्राइस है उससे मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी सेवन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर देंगे इंटू सेवन पॉइंट फाइव, तो हमारा टोटल आ गया एक लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ बासठ रुपये। यानी कि एक हज़ार स्क्वायर फुट में अगर आपका प्लान कुछ इस तरह का है, चूँकि जो ये ब्रिक का रिक्वायरमेंट हमने निकाला है वो अपने इस प्लान के अकॉर्डिंग निकाला है, तो प्लान के अकॉर्डिंग ब्रिक की रिक्वायरमेंट डिफरेंट डिफरेंट होगी। तो मैंने इस प्लान के अकॉर्डिंग निकाल कर आपको समझाया है कि कैसे ब्रिक की रिक्वायरमेंट निकालते हैं। तो इस प्लान के अकॉर्डिंग टोटल जो हमारी ब्रिक लग रही है वो उन्नीस हज़ार तीन सौ पचपन लग रही है और एक ब्रिक का हमारा मार्केट में जो प्राइस चल रहा है वो साढ़े सात रुपये चल रहा है। हमने मल्टीप्लाई करके देखा तो हमारा एक लाख पैंतालीस हज़ार एक सौ बासठ रुपये का टोटल हमारा ब्रिक लग गया एक हज़ार स्क्वायर फीट में। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आज का ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा हो। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अगर मेरे चैनल पर नए हैं, कंस्ट्रक्शन से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.